पार्ट फर्स्ट के लिए, उसकी यूनिट सेकंड, पांच यूनिट होती हैं, हम यूनिट सेकंड से शुरुआत कर रहे हैं, जो कि है हमारी कार्बनिक यौगिकों का त्रिविम रसायन, stereochemistry of organic compounds. ये जो हमारे कार्बनिक यौगिक बनते हैं इनका त्रिविम रसायन पढ़ना, यानी कि इनकी stereochemistry क्या कैसी होती है। तो जो हमारे ये stereochemistry पढ़ेंगे तो इसमें हम सबसे पहले जो टॉपिक हम शुरू करेंगे वो है समावयव। जो हम देखने वाले हैं वो है समावयवता, आइसोमेरिज्म। ये वर्ड हमको सुनने को मिलेगा बार बार, समावयवता। ये समावयव हैं एक दूसरे के, समावयवता क्या होती है, समावयवता, आइसोमेरिज्म। तो आप लोगों ने पढ़ा होगा ट्वेल्थ में, आइसोमेरिज्म क्या होती है। मान लो कोई दो कार्बनिक यौगिक हैं और दोनों के मॉलिक्यूलर फॉर्मूले सेम हैं, लेकिन उनके क्या डिफरेंट हैं, स्ट्रक्चर डिफरेंट हैं, stereochemistry डिफरेंट है और उनके गुण भी डिफरेंट हैं, तो वो, वो दोनों आपस में क्या कहलाएंगे, समावयव। तो हम बता सकते हैं समावयवता, समावयवता के लिए सबसे पहले हमें समावयवों को डिफाइन करना पड़ेगा कि समावयव क्या होते हैं। तो क्या होते हैं समावयव? दो या दो से अधिक, दो भी हो सकते हैं, दो से ज़्यादा भी हो सकते हैं। तो दो या दो से अधिक कार्बनिक यौगिक डेफिनेशन दें तो दो या दो से अधिक कार्बनिक यौगिक जिनके अणुसूत्र मॉलिक्यूलर फॉर्मूला जिनके अणुसूत्र क्या होते हैं, जिनके अणुसूत्र समान, जिनके अणुसूत्र समान होते हैं परंतु रासायनिक व भौतिक गुण भिन्न होते हैं, वे एक दूसरे के समावयव, एक दूसरे के समावयव कहलाते हैं। और इनका यही गुण क्या कहलाता है, समावयवता।
कहलाता है। ठीक है, तो समावयव क्या होते हैं, समावयवता क्या है? अगर हम किन्हीं दो या दो से अधिक कार्बनिक यौगिक ऐसे हैं जिनका अणुसूत्र समान है, अणुसूत्र समान है मतलब carbon, number of carbon same होंगे, नंबर ऑफ हाइड्रोजन सेम होंगे, तो उनमें अणुसूत्र समान है, लेकिन क्या भिन्न है उनकी, फिर भी उनकी जो प्रॉपर्टीज़ हैं, केमिकल रिएक्शन करने की प्रॉपर्टीज़ है, उनकी फिजिकल प्रॉपर्टीज़ हैं, यानी कि उनकी रासायनिक और भौतिक गुण हैं, वो क्या होते हैं, भिन्न होते हैं, भिन्न होते हैं। भले ही उनका मॉलिक्यूलर फार्मूला सेम है, यानी नंबर ऑफ कार्बन सेम है, नंबर ऑफ हाइड्रोजन सेम है, अगर ऑक्सीजन मौजूद है तो नंबर ऑफ ऑक्सीजन भी सेम है, सब कुछ सेम है, लेकिन फिर भी उनके गुण भिन्न हैं क्योंकि उनका स्ट्रक्चर डिफरेंट है। तो इसी, इन्हीं, इन्हीं यौगिकों को, ये जो आपस में क्या कहलाएंगे, ये जो यौगिक होंगे आपस में क्या कहलाएंगे, समावयव कहलाएंगे, आइसोमर्स कहलाएंगे। और उनका ये गुण, ये जो भिन्नता प्रदर्शित करते हैं रासायनिक और भौतिक गुणों में, उनका ये जो गुण होता है, इसी को हम क्या कहते हैं, इसी को हम कहते हैं समावयवता। क्या कहते हैं इसी को हम, इसी को हम कहते हैं यवता कहते हैं। क्या कहते हैं, समावयवता कहलाता है। तो हम देखेंगे समावयवता कितने तरह की होती है, टाइप्स देखें, क्लासिफिकेशन, फिर हम एक एक समावयवता को पढ़ेंगे डिटेल में और जानेंगे कि क्या होता है और कैसे होता है। ठीक है, तो समावयवता को अगर हम देखें, समावयवता आइसोमेरिज्म कितने प्रकार की होती है, अगर इसके प्रकार देखे जाएं तो इसके दो प्रकार होते हैं। समावयवता दो प्रकार की होती है, आप लोगों ने पढ़ा भी होगा समावयवता कितने प्रकार की होती है, दो प्रकार की होती है। कौन कौन सी, एक तो होती है संरचनात्मक, स्ट्रक्चरल आइसोमेरिज्म, संरचनात्मक समावयवता, और एक होती है एक होती है त्रिविम समावयवता, स्टीरियो आइसोमेरिज्म। एक होती है संरचनात्मक समावयवता, स्ट्रक्चरल आइसोमेरिज्म, और एक होती है त्रिविम समावयवता, स्टीरियो आइसोमेरिज्म। अब ये जो संरचनात्मक समावयवता है इसमें कई प्रकार हैं, और ये जो त्रिविम समावयवता है इसमें भी कई प्रकार हैं। तो सबसे पहले हम संरचनात्मक के बारे में पढ़ेंगे। इजी है और जल्दी समझ में आ जाएगी आप लोगों को, क्योंकि आपने पहले भी पढ़ रखी होगी, ट्वेल्थ में पढ़ रखी होगी I think. तो ये कितने प्रकार की होती है संरचनात्मक में देखें अगर हम, तो ये भी कई प्रकार की होती है। एक होती है श्रृंखला समावयवता, श्रृंखला समावयवता जिसे बोलते हैं चेन आइसोमेरिज्म।
दूसरी है स्थिति समावयवता, स्थिति समावयवता, पोजीशन आइसोमेरिज्म। अगली होती है क्रियात्मक समूह समावयवता, फंक्शनल ग्रुप आइसोमेरिज्म। एक होती है मध्यावयवता, मेटामेरिज्म। एक होती है हमारे पास चलावयवता, टॉटोमेरिज्म। और एक होती है हमारे पास वलय श्रृंखला समावयवता, रिंग चेन आइसोमेरिज्म। संरचनात्मक समावयवता में हम इतनी प्रकार की समावयवता पढ़ेंगे, श्रृंखला समावयवता पढ़ेंगे, क्रियात्मक समूह समावयवता पढ़ेंगे, स्थिति समावयवता पढ़ेंगे, मध्यावयवता, चलावयवता और वलय श्रृंखला समावयवता, इन सबको हम पढ़ेंगे। इन सबको हम पढ़ेंगे किसमें? संरचनात्मक समावयवता में। इसी प्रकार त्रिविम समावयवता के भी प्रकार हैं। त्रिविम समावयवता के भी प्रकार हैं, इसको भी हम तीन प्रकार में बांट सकते हैं। एक तो होती है ज्यामितीय समावयवता, ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म। एक होती है प्रकाशिक समावयवता, ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म। और एक होती है हमारे पास, एक और होती है, वैसे तो मेन हमारे पास ये दो पढ़ेंगे हम, मेनली तो हम ये दो ज़्यादा डिटेल में पढ़ेंगे, ज्यामिति और प्रकाशिक। एक होती है संरूपण समावयवता, कॉन्फर्मेशनल आइसोमेरिज्म। तो समावयवता को हमने दो भागों में बांटा, कौन कौन सी? एक तो थी संरचनात्मक समावयवता, एक है हमारे पास त्रिविम समावयवता। दिख रहा होगा आपको, संरचनात्मक समावयवता, त्रिविम समावयवता। संरचनात्मक समावयवता में हम पढ़ेंगे श्रृंखला, स्थिति, क्रियात्मक, मध्यावयवता, चलावयवता और वलय श्रृंखला, यानी कि इसमें छह पार्ट हैं और इन छह को हम स्टडी करेंगे वन बाई वन। इसके अलावा त्रिविम समावयवता होती है, उसमें हम क्या क्या पढ़ेंगे? ज्यामितीय समावयवता, प्रकाशिक समावयवता और संरूपण समावयवता। सबसे पहले हम शुरुआत करेंगे कहाँ से? संरचनात्मक समावयवता से। इसको समझेंगे कि ये क्या होती है। तो सबसे पहले हम देखेंगे किसको? संरचनात्मक समावयवता को, स्ट्रक्चरल आइसोमेरिज्म, संरचनात्मक समावयवता। जैसा कि इसके नाम से ही पता चल रहा होगा इसमें क्या होगा, संरचनात्मक समावयवता, यानी कि दो या दो से अधिक ऐसे यौगिक जिनके क्या होंगे, अणुसूत्र तो समान होंगे लेकिन क्या डिफरेंट होंगे, संरचनाएं डिफरेंट होंगी, यानी कि उनके जो स्ट्रक्चरल फॉर्मूला होंगे, यानी कि उनके जो संरचनात्मक सूत्र होंगे वो क्या होंगे, भिन्न होंगे। तो वो आपस में क्या कहलाएंगे, संरचनात्मक समावयव, और उनका यही गुण क्या कहलाएगा, संरचनात्मक समावयवता। यानी कि अणुसूत्र तो होंगे समान, बस क्या डिफरेंट होगा, उनका स्ट्रक्चर डिफरेंट होगा, यानी कि उनके जो संरचनात्मक सूत्र होंगे वो डिफरेंट होगा, जिसकी वजह से उनकी प्रॉपर्टीज भी क्या हो जाती हैं, डिफरेंट हो जाती हैं। तो ये क्या कहलाते हैं, संरचनात्मक समावयव कहलाते हैं, और उनका यही गुण संरचनात्मक समावयवता। तो हम लिख सकते हैं, यहाँ पर लिख दें, जिन कार्बनिक यौगिकों का अणुसूत्र समान व संरचनात्मक सूत्र स्ट्रक्चरल फॉर्मूला भिन्न भिन्न होता है, वे संरचनात्मक संरचनात्मक समावयव कहलाते हैं।
और इनका यही गुण क्या कहलाता है? इनका यही गुण संरचनात्मक समावयवता कहलाता है। यानी कि इनके अणुसूत्र समान होंगे लेकिन स्ट्रक्चर क्या होंगे? अलग अलग तरह के होंगे। जैसे कि हम देखेंगे ये जो डिफरेंट डिफरेंट आइसोमेरिज्म हम पढ़ेंगे, इसके कितने, इसको कितने भागों में बांटा गया, अभी हमने पीछे देखा कितने भागों में बांटा गया, छः में। तो सबसे पहले हम शुरुआत करेंगे, यहाँ पे सबसे पहला जो इसका टाइप था कौन सा था? श्रृंखला समावयवता, चेन आइसोमेरिज्म। श्रृंखला समावयवता नाम से ही पता चल गया होगा। श्रृंखला समावयवता है तो किसमें डिफरेंस आएगा? श्रृंखला में, चेन में। यानी कि जिन कार्बनिक यौगिकों के अणुसूत्र क्या होंगे? अणुसूत्र तो समान हो लेकिन उनकी चेन, कार्बन चेन यानी कि जो मुख्य चेन है, मुख्य श्रृंखला है, उसमें कार्बन परमाणुओं के जुड़ने की व्यवस्था अलग-अलग हो तो उसे क्या कहेंगे? श्रृंखला समावयवता। अणुसूत्र समान होंगे लेकिन मुख्य श्रृंखला में कार्बन परमाणुओं के जुड़ने की व्यवस्थाएं क्या होंगी? भिन्न-भिन्न प्रकार की होंगी, तो इसे क्या कहेंगे? श्रृंखला समावयवता। एक और बार फिर सुन लीजिए। फॉर एग्जाम्पल ये ले लें मैं, सी फोर एच टेन ले लिया मैंने। सी फोर एच टेन किसका फॉर्मूला है ये? नाम सुना होगा ब्यूटेन का, ठीक है। अगर हम देखें, एक तो हम ऐसे जोड़ सकते हैं, चार कार्बन को जोड़ दो, कार्बन की चार वैलेंसी होती है तो पूरी कर दो, एक तो यहाँ जुड़ा हुआ है तो तीन, H two, H two, H three, ये क्या है? सी फोर एच टेन। एक तो हम ऐसे बना सकते हैं, ये क्या कहलाएगा? नॉर्मल ब्यूटेन। क्या है ये? नॉर्मल ब्यूटेन है। मैं इसको ऐसे ना बनाकर मैं तो इसको ऐसे बना दूं, कार्बन कार्बन कार्बन, और चौथा कार्बन मैं यहाँ पर जोड़ दूं। मैं नहीं जोड़ रही वहाँ पर, मैं तो यहाँ जोड़ूंगी। तो क्या हो जाएगा, इसकी वैलेंसी पूरी करो, C H, C H three, C H three, C H three. तो ये क्या है? ये नॉर्मल ब्यूटेन है। और ये क्या बन गया? ये बन गया आइसो, आइसो ब्यूटेन। देखा जाए तो दोनों के अणुसूत्र क्या हैं? समान है, सी फोर एच टेन, ये भी सी फोर एच टेन है, ये भी सी फोर एच टेन है, लेकिन इसकी क्या है?
चेन अलग अलग है, ये ओपन चेन है, खुली हुई श्रृंखला है, और ये क्या है, ब्रांच्ड यानी कि शाखित है। ये कैसा है, शाखित स्ट्रक्चर है, और ये ओपन चेन है, खुली हुई श्रृंखला है, सीधी लीनियर चेन है, रेखीय संरचना है, ठीक है। तो क्या होगा यहाँ पर, अणुसूत्र तो दोनों के सेम है, लेकिन श्रृंखला क्या है, भिन्न भिन्न प्रकार की है, इसलिए ये दोनों एक दूसरे के क्या कहलाएंगे, श्रृंखला समावयव। और इसी के गुण को क्या कहेंगे हम, श्रृंखला समावयवता। तो हम कैसे डिफाइन कर सकते हैं श्रृंखला समावयवता को, के श्रृंखला के कार्बन परमाणुओं के आपस में अलग-अलग प्रकार से जुड़ने के कारण ये उत्पन्न होती है। किसकी वजह से उत्पन्न होती है, श्रृंखला के कार्बन परमाणुओं के अलग-अलग प्रकार से जुड़ने के कारण। तो हम लिख सकते हैं यहाँ पर श्रृंखला के, यहाँ ये ले लूं, मुख्य श्रृंखला के कार्बन परमाणुओं की अलग-अलग प्रकार से जुड़ने के कारण उत्पन्न होती है। यहाँ हम ऐसे भी लिख सकते हैं, दो या दो से अधिक, दो या दो से अधिक यौगिक जिनके अणुसूत्र समान हो परंतु उनकी कार्बन श्रृंखला भिन्न भिन्न प्रकार से व्यवस्थित हो, तो उन्हें क्या कहते हैं, एक दूसरे के श्रृंखला समावयव कहते हैं। और उनका यही गुण क्या कहलाता है, श्रृंखला समावयवता कहलाता है। जैसे फॉर एग्जांपल हमने ये लिया था सी फोर एच टेन का, क्या था ये, ब्यूटेन। दो श्रृंखला समावयव मिले इसके, कितने श्रृंखला समावयव मिले, दो, एक एन ब्यूटेन और दूसरा क्या था हमारे पास, दूसरा है आइसोब्यूटेन। कितने समावयव हैं इसके, दो श्रृंखला समावयव हैं। ये दोनों आपस में क्या कहलाएंगे, श्रृंखला समावयव, और उनका यही गुण क्या कहलाएगा, श्रृंखला समावयवता कहलाएगा। और एग्जाम्पल ले लें, जैसे कि हमने ले लिया C five H twelve, C five H twelve क्या होगा ये, ये होगा पेंटेन, पांच कार्बन है, पेंटेन हो जाएगा। तो अगर मैं इसको तीन तरीके से व्यवस्थित कर सकती हूँ, एक दो तीन चार पाँच, वैलेंसी पूरी कर दें, C H three, C H two, C H two, C H two, C H three. ये तो एक नॉर्मल श्रृंखला हो गई, सीधी सीधी लीनियर चेन हो गई। तो ये क्या होगा, ये तो होगा एन, एन पेंटेन। मैं इसको ऐसे भी व्यवस्थित कर सकती हूँ, मान लो मेरा मन कर गया मैं तो यहाँ जोड़ूंगी सी एच थ्री ग्रुप को, तो वैलेंसी पूरी कर दें, C H, C H two, C H three, C H three. तो ये क्या बन गया है, ये बन गया आइसो पेंटेन।
मेरा मन कह रहा है नहीं मैं ऐसे नहीं जोड़ूंगी, मैं क्या करूंगी, मैं तो ऐसे जोड़ूंगी, एक दो तीन, तीन की चेन बनाऊंगी और दो मिथाइल ग्रुप को ऐसे जोड़ूंगी, इसके सारे हाइड्रोजन हटा दूंगी, तो ये ऐसे बन गया। ये क्या कहलाएगा, ये कहलाता है नियो पेंटेन। तो ये तीनों के तीनों आपस में क्या कहलाएंगे, श्रृंखला समावयव कहलाएंगे, और उनका यही गुण क्या कहलाएगा, श्रृंखला समावयवता। अगर देखा जाए तो इन सभी का क्या समान है, अणुसूत्र समान है, सी फाइव एच ट्वेल्व, ये भी सी फाइव एच ट्वेल्व है, ये भी सी फाइव एच ट्वेल्व है और ये भी सी फाइव एच ट्वेल्व है। तीनों ही क्या है, सी फाइव एच ट्वेल्व है, लेकिन इनकी कार्बन चेन देखी जाए तो अलग अलग है। ये लीनियर है और ये दोनों क्या है, ब्रांच्ड हैं। ये कहलाती है एन पेंटेन, आइसोपेंटेन, नियोपेंटेन। तो इसके कितने श्रृंखला समावयव निकले, इसके तीन श्रृंखला समावयव लिखे। तो इस तरह की जो समावयवता है ये आपस में क्या कहलाएंगे, श्रृंखला समावयव। तो ये जो समावयवता है इसे क्या कहेंगे, श्रृंखला समावयवता। तो जो इस प्रकार से तो श्रृंखला समावयवता क्या होती है, कार्बन चेन में कार्बनों के अलग अलग प्रकार से जुड़ने के कारण, यानी कि अगर carbon lean carbon chain linear भी हो सकती है और हमारी कार्बन चेन क्या हो सकती है, ब्रांच्ड भी हो सकती है, यानी कि शाखित हो सकती है। अब हम देखेंगे अगली समावयवता। इसमें दूसरा टाइप क्या था, स्थिति समावयवता, पोजीशन आइसोमेरिज्म। जैसे कि पिछली बार भी नाम से पता चल रहा था श्रृंखला समावयवता थी तो वहां पर श्रृंखला में डिफरेंस था। अब यहाँ पर क्या है, स्थिति समावयवता, यानी कि पोजीशन में डिफरेंस होगा, है ना। तो अणुसूत्र क्या होंगे, समान होंगे, लेकिन किसी समूह, प्रतिस्थापी समूह की या किसी जुड़े हुए प्रतिस्थापी समूह की स्थिति क्या होगी, अलग अलग हो जाएगी। हो सकता है कोई कार्बन वन पर जुड़ा हो, हो सकता है उसकी पोजीशन चेंज हो गई, कार्बन थ्री पर पहुंच जाए, फोर पर पहुंच जाए, टू पर पहुंच जाए। तो इस तरह से जो आइसोमेरिज्म होगी प्रदर्शित, उसे क्या कहेंगे हम, स्थिति समावयवता। किसकी वजह से उत्पन्न होगी, जो जुड़े हुए प्रतिस्थापी हैं, समूह हैं, उनकी स्थितियों से, अलग अलग स्थितियों के कारण उत्पन्न होगी। तो ये किसकी वजह से उत्पन्न होती है, ये उत्पन्न होती है इसकी डेफिनेशन लिख दें, क्या लिख सकते हैं, समान अणुसूत्र व या ऐसे ना लिख के ऐसे लिखें, किसकी वजह से उत्पन्न होती है उसकी वजह से लिख लें। दो या दो से अधिक कार्बनिक यौगिक जिनके अणुसूत्र समान, जिनके अणुसूत्र समान व अणुसूत्र समान व प्रतिस्थापक या व की जगह किंतु लिख लें, किंतु प्रतिस्थापक परमाणु या समूह की स्थिति अलग-अलग होती है तो वे एक दूसरे के स्थिति समावयव कहलाते हैं। उनका यह गुण स्थिति समावयवता कहलाता है। कैसे डिफाइन करेंगे? अणुसूत्र क्या है? ऐसे कार्बनिक यौगिक जिनके अणुसूत्र तो समान है परंतु उनमें जुड़े हुए प्रतिस्थापी या समूह की स्थिति क्या है? अलग-अलग है। जो उनमें प्रतिस्थापी या समूह जुड़ा हुआ है वो क्या है? अलग-अलग पोजीशंस पर उपस्थित है, उसकी स्थिति अलग-अलग है। उसकी स्थिति के आधार पर ये एक दूसरे के क्या कहलाएंगे? स्थिति समावयव कहलाएंगे। और उनका यह गुण क्या कहलाएगा? स्थिति समावयवता कहलाएगा। क्या कहलाएगा? स्थिति समावयवता कहलाएगा। जैसे फॉर एग्जाम्पल, एग्जाम्पल के लिए हम देखें, ये ले रहे हैं हम C three H seven C L, ये ले लिया। एक तो मैं इसको ऐसे व्यवस्थित कर सकती हूँ, कार्बन इसकी वैलेंसी पूरी करूँगी तो C S two, C S two, C S three, क्या हो गया? C, C three H seven C L, ठीक है। एक तो ये है जहाँ पर क्लोरीन समूह कहाँ पर जुड़ा हुआ है? पहली पोजीशन, पहले कार्बन पर जुड़ा हुआ है। तीन कार्बन है तो क्लोरीन कहाँ जुड़ा हुआ है? फर्स्ट पोजीशन पर जुड़ा हुआ है, पहले कार्बन पर। अब मैं क्लोरीन को यहाँ से हटाकर यहाँ लगा दूँ, बीच वाले कार्बन पर लगा लूँ तो ये बन जाएगा C S three, C S three, ठीक है। अब कहाँ जुड़ा हुआ है? सेकंड पोजीशन पर। अब अगर मैं वापस यहाँ लगा दूँ तो इसमें और इसमें कोई फर्क नहीं रह जाएगा, है ना। तो ये दोनों आपस में एक दूसरे के क्या कहलाएंगे? स्थिति समावयव। और इनका गुण क्या कहलाएगा? स्थिति समावयवता। क्यों? क्योंकि यहाँ पर क्लोराइड जो ग्रुप है, क्लोराइड जो ग्रुप है, समूह है, इसकी स्थिति अलग-अलग है। यहाँ पर पहले कार्बन परमाणु से जुड़ा हुआ है, वन पोजीशन पर है, और यहाँ पर सेकंड कार्बन परमाणु से जुड़ा हुआ है, यानी सेकंड पोजीशन पर है, सेकंड पोजीशन। तो यहाँ पर क्या है? क्लोराइड की स्थिति भिन्न भिन्न है। तो ये क्या कहलाएँगे? एक दूसरे की स्थिति समावयव कहलाएँगे। यहाँ और एग्जाम्पल देखें तो ये ले लें हम, सी फोर एच एट ले लें। क्या लिया हमने? सी फोर एच एट बना के देखें, एक दो तीन चार। सबसे पहले नॉर्मल बना कर देखते हैं, ठीक है। यहाँ पर एच एट लगाने हैं और कार्बन चार है। एच टेन होता तो क्या होता? एल्कीन, यानी कि दो हाइड्रोजन कम है तो इसका मतलब ये क्या होगा? एल्कीन हो सकता है। एल्केन तो नहीं है, क्या है? एल्कीन। तो मैंने यहाँ एक डबल बॉन्ड लगा दिया, सी एच टू, यहाँ पर H, C H two, C H three, ये क्या है? सी फोर एच एट। तो यहाँ पर अगर मैं किसकी पोजीशन डिफाइन करेंगे, यहाँ पर क्या देखेंगे? डबल बॉन्ड। अब किसकी पोजीशन को देखेंगे? डबल बॉन्ड। यहाँ पर डबल बॉन्ड कहाँ मौजूद है? पहली पोजीशन पर मौजूद है यहाँ पर डबल बॉन्ड। और अब मैं यहाँ पर डबल बॉन्ड की पोजीशन चेंज कर दूं, चार कार्बन है, पहली से हटाकर मैंने कहाँ लगा दिया? दूसरी पर लगा दिया। तो अब कहाँ पर पहुंच गया डबल बॉन्ड? सेकंड पोजीशन पर पहुंच गया। तो क्या हो रहा है यहाँ पर? डबल बॉन्ड की पोजीशन चेंज हो रही है, स्थिति चेंज हो रही है। तो ये आपस में क्या कहलाएंगे? स्थिति समावयव। और इनका यही गुण क्या कहलाएगा? स्थिति समावयवता कहलाएगा। क्या कहलाएगा? स्थिति समावयवता कहलाएगा। ठीक है, अगर इनका नाम देना चाहो तो दे सकते हो। कितने कार्बन है? चार कार्बन है। चार कार्बन होंगे तो क्या होता है? ब्यूटेन, है ना, ब्यूट, ब्यूट आएगा। पहली पोजीशन पर क्या है? ईन है, तो ब्यूट वन ईन। और यहाँ पर कहाँ पर है? ये भी चार कार्बन है, तो ब्यूट, रूट वर्ड क्या आएगा? ब्यूट। कौन सी पोजीशन पर है? टू पर क्या है? ईन, तो but two ene, but one ene, ये एक दूसरे के क्या है? स्थिति समावयव हैं। और इनका ये गुण क्या कहलाता है? स्थिति समावयवता कहलाता है। जैसे और एग्जाम्पल लें, ये ले लें सी एट एच टेन। अणुसूत्र क्या दिया है? C eight H ten. C eight H ten होता है जाइलीन। क्या है ये? जाइलीन है। जाइलीन क्या होता है? बेंजीन की रिंग पर दो सी एच थ्री ग्रुप जुड़े हुए होते हैं, ठीक है। और हम जानते हैं बेंजीन में तीन पोजीशन होती हैं। ये जो पोजीशन होती है ये क्या कहलाती है? ऑर्थो। ये वाली जो पोजीशन है ये क्या कहलाती है? मेटा। और जो नीचे वाली पोजीशन है ये क्या कहलाती है? पैरा, है ना। तो जाइलीन के तीन समावयवी हो सकते हैं यहाँ पर। एक तो सी एच थ्री यहाँ पर मौजूद हो ऑर्थो पोजीशन पर, तो ये क्या कहलाएगा? ये है ऑर्थो, क्या है? ऑर्थो जाइलीन है। अगर सी एच थ्री की पोजीशन चेंज कर दें, कहाँ पर आ जाए? सेकंड की बजाय थर्ड पोजीशन पर आ जाए, तो ये क्या होगा? ये होगा मेटाजाइलिन। फिर पोजीशन चेंज करा दें, थर्ड की जगह कहाँ आ जाए? फोर्थ पोजीशन पर आ जाए, तो ये क्या है? पैराजाइलिन।
तो यहाँ पर क्या है, यहाँ पर ये जो मिथाइल समूह है, मिथाइल ग्रुप, इसकी पोजीशन भिन्न भिन्न है, पोजीशन डिफरेंट है। यहाँ पर ऑर्थो पोजीशन पर है, यहाँ मेटा पोजीशन पर है, यहाँ पैरा पोजीशन पर है। तो क्या हो गया, मिथाइल ग्रुप की पोजीशन चेंज हो रही है, इसलिए ये आपस में क्या कहलाएंगे, स्थिति समावयव कहलाएंगे। और इनका यही गुण क्या कहलाएगा, स्थिति समावयवता कहलाएगा। इनके बीच में कौन सी आइसोमेरिज्म है, पोजीशन आइसोमेरिज्म, यानी स्थिति समावयवता। ठीक है, तो हमने दो तरह की समावयवता पढ़ ली। एक तो हमने पढ़ ली श्रृंखला समावयवता, जिसमें श्रृंखला भिन्न भिन्न होती हैं, और एक हमने पढ़ ली स्थिति समावयवता, जिसमें समूहों की स्थिति भिन्न भिन्न होती है। अब हम देखेंगे थर्ड टाइप की समावयवता। नेक्स्ट क्या थी हमारे पास, नेक्स्ट है हमारे पास क्रियात्मक समूह समावयवता। ये भी नाम से ही पता चल रही होगी, क्रियात्मक समूह समावयवता। क्रियात्मक समूह फंक्शनल ग्रुप, यानी कि अणुसूत्र तो क्या होंगे, समान होंगे, लेकिन उनके फल, फंक्शनल ग्रुप क्रियात्मक समूह क्या होंगे, भिन्न भिन्न होंगे। तो वो आपस में क्या कहलाएंगे, क्रियात्मक समूह समावयव, और उनका यही गुण क्या कहलाएगा, क्रियात्मक समूह समावयवता कहलाएगा। तो इसमें क्या लिख सकते हैं हम, इसके डिफाइन करें तो क्या, दो या दो से अधिक या फिर ऐसे कार्बनिक यौगिक लिख लेते हैं, ऐसे कार्बनिक यौगिक जिनके अणुसूत्र समान होते हैं परंतु परंतु क्रियात्मक समूह भिन्न भिन्न होते हैं, क्रियात्मक समूह भिन्न भिन्न होते हैं, एक दूसरे के क्रियात्मक समूह समावयव कहलाते हैं और उनका यह गुण क्रियात्मक समूह समावयवता कहलाता है। क्या कहलाता है इनका ये गुण, क्रियात्मक समूह समावयवता कहलाता है। जैसे फॉर एग्जांपल हम ये ले लें, फॉर एग्जाम्पल हम ये ले लें C two H six O. अणुसूत्र क्या है हमारे पास? C two H six O, दो कार्बन, छः हाइड्रोजन और एक ऑक्सीजन, अणुसूत्र है ये। तो अब हम देखें इससे कौन कौन से फंक्शनल ग्रुप बन सकते हैं। एक तो ये बन सकता है C H three C H two O H. अगर यहाँ पर ओ एच हाइड्रोक्सिल समूह जुड़ गया तो ये क्या बन गया? ये बन गया एल्कोहल। कौन सा क्रियात्मक समूह है यहाँ पर? एल्कोहल, हाइड्रोक्सिल क्रियात्मक समूह है, तो ये क्या कहलाएगा? एल्कोहल कहलाएगा। इसके अलावा ये भी बन सकता है C H three O C H three. अब ये कौन सा क्रियात्मक समूह है? दो एल्काइल ग्रुप ऑक्सीजन से जुड़े हुए हैं, तो इसको क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं ईथर। ये एल्कोहल बना और ये क्या बना? ईथर बना। जबकि दोनों के अणुसूत्र क्या है? सेम है। दो कार्बन है, इसमें भी दो कार्बन है, इसमें भी दो कार्बन है, छह हाइड्रोजन है, यहाँ भी छह हाइड्रोजन है और यहाँ पर भी छह हाइड्रोजन है, एक ऑक्सीजन है। फिर भी इनके फंक्शनल ग्रुप क्या है? अलग अलग हैं। और फंक्शनल ग्रुप अलग अलग है तो इनकी रिएक्शंस तो टोटली डिफरेंट होंगे। अल्कोहल की रिएक्शन अलग तरीके की होंगी, ईथर की रिएक्शन अलग तरीके की होंगी, तो इनके रासायनिक गुण और भौतिक गुण दोनों ही क्या होंगे? बहुत भिन्न भिन्न होंगे। तो इस तरह ये आपस में क्या कहलाएंगे एक दूसरे के? ये दोनों जो फंक्शनल ग्रुप है ये क्या कहलाएंगे एक दूसरे के? समावयव कहलाएंगे। और इनका ये गुण क्या कहलाएगा? क्रियात्मक समूह समावयवता कहलाएगा। क्या कहलाएगा? क्रियात्मक समूह समावयवता। जैसे और एग्जाम्पल लें, हमने ये ले लिया C three H six O two, तीन कार्बन, छः हाइड्रोजन और दो ऑक्सीजन। देखते हैं यहाँ से क्या क्या पॉसिबल है। तीन कार्बन है, जोड़ दिए तीन कार्बन, दो ऑक्सीजन है, दो ऑक्सीजन है तो मैं ऐसे लगा सकती हूँ, दो ऑक्सीजन हो गए, C H three C H two. अगर ये समूह आ गया सी ओ ओ एच तो ये क्या कहलाएगा? ये क्या है? Carboxylic acid. कौन सा क्रियात्मक समूह है? कार्बोक्सिलिक अम्ल क्रियात्मक समूह है। क्या है ये? कार्बोक्सिलिक अम्ल क्रियात्मक समूह। इसके अलावा मैं इसको ऐसे भी लिख सकती हूँ, क्या अब ये कार्बोक्सिलिक अम्ल है? ये कार्बोक्सिलिक अम्ल नहीं है, लेकिन क्या है ये? ऑक्सीजन का हाइड्रोजन हटाकर उसकी जगह क्या जोड़ दिया गया? सी एच थ्री ग्रुप जोड़ दिया गया। तो ये क्या है? कार्बोक्सिलिक अम्ल का व्युत्पन्न है, डेरिवेटिव है, जिसे बोलते हैं हम मिथाइल एसीटेट, या फिर यूं कह लो कार्बोक्सिलिक एस्टर है। ये क्या है? ये जो ग्रुप है ये क्या है? एस्टर ग्रुप है।
क्या ग्रुप है? ये कार्बोक्सिलिक अम्ल बना और ये क्या बना? एस्टर। तो क्रियात्मक समूह भिन्न भिन्न हो गए। इनके अणुसूत्र तो समान थे, लेकिन क्रियात्मक समूह भिन्न भिन्न हो गए। एक कार्बोक्सिलिक अम्ल है हमारे पास और दूसरा क्या है हमारे पास? एस्टर। तो इसका मतलब ये दोनों आपस में क्या कहलाएँगे? कार्बोक्सिलिक अम्ल और एस्टर आपस में क्या है? समावयव है। कौन से समावयव? क्रियात्मक समूह समावयव। और इन्हीं के इसी प्रॉपर्टीज को क्या कहते हैं हम? क्रियात्मक समूह समावयवता कहते हैं। ऐसे ही और भी बहुत सारे एग्जाम्पल हैं, जैसे फॉर एग्जाम्पल ये ले लें हम C three H nine N यहाँ पर क्या क्या बनेगा देख लेते हैं। तीन कार्बन, थोड़ा दूर दूर लिखें, तीन कार्बन नाइट्रोजन जोड़ दिया। यहाँ पर नाइट्रोजन से मैंने दो हाइड्रोजन जोड़ दिए, वैलेंसी पूरी करें, C H two, C H two, C H three. देखें तो तीन दो पाँच, नौ हाइड्रोजन, एक नाइट्रोजन और तीन कार्बन। ये कौन सा समूह है जानते हैं? एमीन। क्या बन गया ये? एमीन बन गया, वन डिग्री एमीन, प्राथमिक एमीन। क्या है ये? अमीन है। कौन सा अमीन है? प्राथमिक एमीन है। ठीक है, एक तो ये बना और दूसरा हम इससे क्या बना सकते हैं? दूसरा इससे क्या बन सकता है? इससे बन सकता है, दूसरा हम ये बना सकते हैं, हमने बीच में जोड़ दिया, यहाँ पर प्राथमिक एमीन बना, ये क्या बन गया? ये क्या है? द्वितीयक एमीन है। पहला वाला क्या था? प्राथमिक एमीन। दूसरा क्या है? द्वितीयक एमीन। एमीन <clears throat> हम ऐसे भी जोड़ सकते हैं, नाइट्रोजन है, तीन कार्बन को ऐसे जोड़ दो, C S three, C S three, C S three, तो ये क्या बन गया? ये कौन सा अमीन बन गया? ये बन गया तृतीयक एमीन। ये प्राइमरी एमीन से, ये सेकेंडरी है, ये टर्शियरी एमीन से, तीनों की केमिकल प्रॉपर्टीज़ क्या होंगी? डिफरेंट डिफरेंट होंगी, फिजिकल प्रॉपर्टीज़ भी डिफरेंट डिफरेंट होंगी। तो इस तरह के ये आपस में क्या कहलाएँगे? क्रियात्मक समूह समावयव, और इनका ये गुण क्या कहलाएगा? क्रियात्मक समूह समावयवता। ठीक है, तो इसी प्रकार से हम अगली आइसोमेरिज्म की तरफ चलते हैं। तो अगली समावयवता हम लेते हैं, जिसे हम लेते हैं चलावयवता। अगली क्या है? चलावयवता, जिसे बोलते हैं हम टॉटोमेरिज्म। यहाँ पर ये दो वर्ड से मिलकर बना है टॉटोमेरिज्म। इसका मतलब क्या होता है? ये जो वर्ड है टॉटो, टॉटो का मतलब होता है सेम, और मेरिज्म का मतलब होता है पार्ट। टॉटोमेरिज्म का मतलब क्या हुआ? Same part. ये एक अलग तरह की, एक विशेष तरह की समावयवता है। क्या है? एक विशेष तरह की समावयवता है जो कि किसकी वजह से उत्पन्न होती है? हाइड्रोजन के मूवमेंट की वजह से उत्पन्न होती है। हाइड्रोजन के मूवमेंट की वजह से उत्पन्न होती है, यानी कि हाइड्रोजन अपनी पोजीशन चेंज करके किसी दूसरे पॉलीवैलेंट एटम के ऊपर चला जाता है, तो उसे क्या कहते हैं? जहाँ पर हाइड्रोजन का मूवमेंट हो रहा हो तो उसे क्या कहते हैं? टॉटोमेरिज्म कहते हैं। यानी हाइड्रोजन अपनी जगह से दूसरी जगह पर शिफ्ट हो गया तो इसे क्या कहते हैं? टॉटोमेरिज्म। तो हम लिखा, ये क्या है, इसके बारे में हम लिख सकते हैं ये क्या है, तो यह एक, यह एक विशेष प्रकार की, यह एक विशेष प्रकार की समावयवता है। क्या है ये? एक विशेष प्रकार की समावयवता है जिसमें समावयवी, जिसमें क्या करते हैं, जिसमें समावयवी एक दूसरे में परिवर्तित होते रहते हैं, साथ ही एक दूसरे के साथ गतिक संतुलन, गतिक संतुलन मतलब डायनेमिक इक्विलिब्रियम। डायनेमिक इक्विलिब्रियम का मतलब है एक दूसरे में चेंज होते रहते हैं, किसी एक फॉर्म में स्टेबल नहीं है, किसी एक फॉर्म में नहीं रुकेंगे, एक से दूसरे में, यानी हाइड्रोजन का मूवमेंट चलता ही रहेगा, चलता ही रहेगा, ये कभी एक से, कभी एक फॉर्म में रहेगा, कभी दूसरे फॉर्म में रहेगा, और दोनों ही एक दूसरे के साथ किसमें रहेंगी? साम्य में रहेंगी, दोनों ही फॉर्म उपस्थित रहती हैं साम्य में। ठीक है, तो हम लिख सकते हैं ये किसकी वजह से उत्पन्न होती है, तो हम लिख सकते हैं इस प्रकार की समावयवता, इस प्रकार की समावयवता किसके कारण उत्पन्न होती है? हाइड्रोजन के कारण। तो हाइड्रोजन के वन थ्री, हाइड्रोजन के वन थ्री स्थानों पर उपस्थित पॉलीवैलेंट, पॉलीवैलेंट मतलब बहुसंयोजी, बहुसंयोजी परमाणुओं, बहुसंयोजी परमाणुओं के बीच दोलन के कारण, किसके कारण? दोलन के कारण उत्पन्न होती है। यानी कि ये जो समावयवता है, मेन पॉइंट क्या है यहाँ पर? हाइड्रोजन की वजह से। किसकी वजह से उत्पन्न होती है? हाइड्रोजन की वजह से उत्पन्न होती है। हाइड्रोजन क्या करता है? लगातार अपनी पोजीशन चेंज करता रहता है। कभी किस पोजीशन पर जाएगा, कभी थ्री वन पोजीशन पर रहेगा, कभी थर्ड पोजीशन पर रहेगा। तो क्या होगा? इससे क्या होगा? जो दोनों फॉर्म होंगे एक दूसरे के साथ किसमें रहती हैं? इक्विलिब्रियम में रहती हैं, साम्य में रहती हैं और दोनों ही फॉर्म उपस्थित होती हैं और बराबर टाइम टू टाइम एक दूसरे में चेंज होती रहती हैं। तो इस तरह की जो समावयवता होती है, इसे क्या कहते हैं हम? टॉटोमेरिज्म। किसकी वजह से उत्पन्न होती है? हाइड्रोजन के मूवमेंट की वजह से, मोशन की वजह से उत्पन्न होती है। जैसे फॉर एग्जांपल ले लें हम, ये ले लें, यहाँ पर क्या करेगा? हाइड्रोजन अभी किससे जुड़ा हुआ है? ऑक्सीजन से जुड़ा हुआ है। फिर ये क्या करेगा? ऑक्सीजन से हटकर कहाँ जुड़ जाए? नाइट्रोजन से जुड़ जाए। अगर हाइड्रोजन यहाँ से अपनी पोजीशन से चेंज करके कहाँ जुड़ जाए? नाइट्रोजन से जुड़ जाए, तो ये क्या कहलाएगा? ये इस तरीके से बन जाएगा। तो इसे अल, ये क्या बन गया? ये कौन सा रूप है? ये है नाइट्राइड रूप। इसे क्या कहते हैं? नाइट्राइड रूप। और ये जो रूप है ये कौन सा रूप है? ये है नाइट्रो रूप। तो क्या हुआ? हाइड्रोजन क्या कर रहा है? अपनी पोजीशन चेंज कर रहा है। जब यहाँ पर मौजूद था, ऑक्सीजन से जुड़ा हुआ था जब हाइड्रोजन, तो ये कौन सी फॉर्म थी? नाइट्राइड फॉर्म थी। और जब नाइट्रोजन से जुड़ गया तो क्या होगी? Nitro form. और दोनों ही फॉर्म एक दूसरे के साथ किसमें उपस्थित हैं? साम्य में उपस्थित हैं, यानी कि एक दूसरे में इंटर कन्वर्ट हो रही हैं, चेंज हो रही हैं। तो यहाँ पर ये जो हाइड्रोजन के मोशन की वजह से जो समावयवता उत्पन्न हो रही है उसे हम क्या कहते हैं? उसे हम कहते हैं टोटोमेरिज्म, चलावयवता। या फिर इसमें ले लें हम, ये ले लें, तो ये क्या है? हाइड्रोजन साइनाइड है। यहाँ पर हाइड्रोजन किससे जुड़ा हुआ है? कार्बन से। और अगर हम ऐसे ले लें, ये क्या है? ये आइसोसाइनेट है। यहाँ पर किससे जुड़ा हुआ है? नाइट्रोजन से। तो ये क्या है? ये कौन सी रूप है? साइनाइड, साइनाइड रूप है। और ये क्या है? ये है आइसोसाइनाइड रूप। तो क्या हुआ? हाइड्रोजन के मोशन की वजह से ये साइनाइड फॉर्म है और ये क्या है? आइसोसाइनाइड फॉर्म है। ठीक है, तो इस तरह से हाइड्रोजन क्या कर रहा है? अपनी पोजीशन चेंज कर रहा है, जिसकी वजह से क्या हो रही है? अलग-अलग तरह के रूप हमें प्राप्त हो रहे हैं। और ये दोनों आपस में किसमें है? साम्य में है, इक्विलिब्रियम में रहते हैं। और इस तरह की समावयवता को हम क्या कहते हैं? चलावयवता। चलावयवता, जहाँ पर भी चलावयवता होगी वहाँ पर मोशन किसका हो रहा होगा? हाइड्रोजन का। तो इसमें तो अब बची हमारे पास एक तरह की समावयवता जिसे बोलते हैं हम, लास्ट बची, पांच हम पढ़ चुके हैं, लास्ट बची हमारे पास कौन सी? मध्यावयवता। तो मध्यावयवता और बाकी की जो समावयवता है, प्रकाशिक समावयवता, ज्यामितीय समावयवता, उनको हम अगले लेक्चर में कंटिन्यू करेंगे। ठीक है, आज के लेक्चर के लिए इतना ही। Thank you.